प्रवली गाम में अकोर्ड होस्पिटल का जो होस्टल है उसमें सुबह करीब नो बचे के आसवास हेंगिंग पाई गई थी जो पुलिस को सूचना मिली पुलिस ने उसकी जो कानुमी परकिरिया का पालने करते हुए एक सो चोतर के कारवाई की बाद में परिजनों को सुचित करने के बाद परिवर जनुने बताया कि उनकी जो पुत्री है उन्होंने अपने मा से बताया था कि एक आसिस नाम का लड़का है जो उसे बार-बार परिशान कर रहा है साथी के लिए प्लैसर डाल रहा है जिसकी वज़े से वो उसने पी आसीस उसको अरेश्ट कर लिया गया है पुलिस द्वारा यह जो लड़की है यह पहले मुदर मानसर एरिया में गुड़गाउन डिस्टिक में वहां जोग करती थी अभी वो अकोड होस्पिटल में थी पिछले पांच-छे मेने से और यह जो लड़का भी पहले उनके स लड़की साधी करना चाह रहा था और उस पर प्रैसर डाल रहा था तो लड़की साधी करना नहीं चाहती थी उसी की वज़े से उसके प्रैसान करने की वज़े से उसने अपने भासी लगा के पातमेता कर लिए गया है या नहीं है आरोपी को गरपतार कर लिए गया है आज उसको गरिपतार करके कोट में पेस किया जा रहा है आगे जो भी उसकी कानूनी परिखे रहा होगी उस पालेल किया जाए दूसरी एक और मेगला ने आसोसाइट के थी जिसका नाम सेतल था उसके माम में क्या पूर्शितल परवल की रहने वाली थी वो भी फार्मासिस्ट का का सब्सक्राइब करती थी आपके अपोड होस्पिटल में उसके परीजनों ने भी सिकायथ दी है और उस पर 302 का मदमें दर्ज किया गया है और लड़की का जो लैप्टोप है और फोन है फोरन सिंग जाज के लिए डाइटेक में बेजे गए हैं उनकी रिपोर्ट पाने के सब्सक्राइब की जाएगी और अभी उसमें वैसे हैंनिंग आया है पोस्ट मार्टन रिपोर्ट में लेकिन उसमें कामें परक्रिया जा रही है इसमें भी आपको जल्द अप्टेट दिया जाएगा प्यारा सब्सक्राइब जो आरोपी को गरफदार करने की कवायद दो कमूद में दर्ज हो गया उसमें कानून पर किया जारी जल्दी इसमें रिपतर किया जाएगा